पता है क्या होता है बहुत बारना जब हम लोग डबली एज फैमिली वर्ड्स को यूज करते हैं तो पजल हो जाते हैं कौन से वाला डबली एज कहां यूज होगा जैसे कि अगर आपको नहीं पता तो हूँ सिर्फ वहां यूज होता है जहां आप किसी इनसान को व्यक्ति को दिखाना चाहते हो जबकि वहां यूज होता है जहां पर आप टाइम दिखाना चाहते हो यानि अगर आप समय पूछना चाहरे हो किसी से कि ये काम कब होगा भाई कितने बज़े होगा बड़े दिन हो गए तो जब टाइम की तरफ इशारा हो तो वैन की तरफ जुकना है व जो मेरे बारे में पूछ रहा है तीन दिन से, व्यक्ति की तरफ इशारा होगा है, व्यक्ति की तरफ इशारा होगा है, तो किस से पूछो, हू से पूछो, अगर हम English में वेर को यूज कर रहे हैं, यानि कि हम जगा की बात करना चाहते हैं, जगा यानि प्लेस की बात करना चा इसी तरीके से how, किसी काम को करने का method दिखाता है बच्चों, how हमें सिरफ वहां लगाना है, जहां पे वो काम किस तरह से हो रहा है ये बताया जाए, means, how will you write this letter, आप इस letter को लिखोगे कैसे, English तो तुमें आती नहीं है, ऐसे कहते हैं हम, तो उस sense में क्या use होगा बच्चों, how use होगा, ठीक है, अगला डबलिवेच जिसमें मैंने बच्चों को confused देखा है, वो है which, which English में आता है, choice के लिए, जब आपने choose करना है, many, बहुत सारों में से किसी एक, one from many वाला choice होता है, उसको कहते है, which, suppose आप लोग शापिंग करने चलेगे, जाते रहते होगे, अब शाप कोन सारों कर रहे कितना हैं, आप दुकांदार में से चल कोड़ाओ, जो है इसमें से चल के लिए यानि, first choose from them, यानि, which of these you will buy from these? which of these तो विच लगा के कहेगा आपको कौन सा लोगे, पहले ये बताओ फिर और दिखाओंगा, तो how कब लगाओगे, कैसे होगा ये काम समझ नहीं आ रहा, कैसा लिखते हो मम्मी कैसा खाना पनाती है पापा कैसा बिहेव करते हैं तो ये कैसा how, how will you do that particular work, method of doing work is how, where means कहां, कहां मिलेंगे, कहां करेंगे जहां पर भी समय की तरफ इशारा होगा that is where, when time के लिए बचों, और who किस के लिए आएगा person के लिए, तो इन WHS को आज के बाद use करो तो थोड़ा सा मेरी बात को ध्यान रखना और गल्द करने से पचना